नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं नेटफ्लिक्स पे रिलीज हुई एक web series के बारे में जिसका नाम है the nurse. ये क्राइम थ्रिलर सीरीज है जहाँ पे इसको देखने के बाद मेरा जो ओपिनियन बनता है उसको मैं अगर आपको बताऊँ तो दोस्तों मेरे लिए ये सीरीज़ एक अच्छी थ्रिलिंग web series साबित होती है। मतलब कि बहुत समय के बाद इतनी अच्छी थ्रिलिंग web series देखने का मौका मिला है। सीरीज़ की बेसिक स्टोरी लाइन की बात करें तो सीरीज़ में एक nurse है जो न्यूली हॉस्पिटल में ज्वाइन करती है। वहाँ पे उसको इमरजेंसी डिपार्टमेंट दिया जाता है। मतलब कि अगर किसी को इमरजेंसी हार्ट अटैक आ जाता है, नाइट शिफ्ट में कोई पेशेंट आ जाता है तो वो उसको संभालना होता है। वैसे में एक दिन हॉस्पिटल में सभी की हार्ट अटैक से एक बाद एक के बाद एक मृत्यु होती है। अब उसको ये शक होता है कि ये सब जो मौत हो रही है वो उसकी कलीग की वजह से हो रही है, क्रिस्टीना। वो सभी को गलती का इंजेक्शन दे रही है। अब क्या उसका शक सही है या गलत, ये जानने के लिए आपको ये सीरीज़ देखनी पड़ेगी। अब दोस्तों शुरुआत में पहला जो एपिसोड है वो बहुत ही स्लो बिल्डअप होता है। आपको थोड़ा बहुत जानने की मतलब उत्सुकता रहती है कि क्या होता है, लेकिन पहले एपिसोड के बाद सीरीज़ में जो टेंशन, जो थ्रिल बिल्डअप होता है ना, सच में कमाल का होता है। मतलब आप पलके तक नहीं झपका पाओगे, इतना थ्रिल ये सीरीज़ बनाती है। आपको जानने की उत्सुकता रह जाएगी कि भाई मेरे को लास्ट तक रीज़न जानना है। इस सीरीज़ का मेन मकसद ये नहीं है कि कातिल कौन है, कातिल तो आप पहले एपिसोड में ही गेस कर लोगे, लेकिन उसका जो रीज़न है वो जानने के लिए आप पूरा के पूरे चार एपिसोड देखोगे तो वो सच में कमाल के हैं। I think reason भी आप दो तीन एपिसोड में गेस कर ही लोगे, लेकिन वो कातिल के मुंह से आप सुनना चाहोगे कि हाँ भाई ये रीज़न की वजह से मैं ये सब करता था, तो वो जानने के लिए सीरीज़ बेहतरीन तरीके से बनाई है। सीरीज़ के जो लीड परफॉर्मर हैं उन्होंने अपना काम बेहतरीन तरीके से निभाया है। ऐसा लगता था कि वो nurse के कैरेक्टर के लिए ही बनी है सच में। उसके अलावा जो क्रिस्टीना जो नेगेटिव कैरेक्टर प्ले कर रही है उन्होंने भी अपना परफॉर्मेंस शानदार निभाया है। उनके जो चेहरे के एक्सप्रेशन हैं वो सच में कमाल के थे। सीरीज़ की जो ओवरऑल प्रोडक्शन क्वालिटी है, जो हॉस्पिटल का सीन है, वो भी सच में कमाल के हैं। मतलब कहीं पे भी आपको कमी नहीं दिखाई देगी बजट की। सीरीज़ में कहीं कहीं जगह पे किसिंग सीन भी दिखाए गए हैं जो आप फैमिली के साथ नहीं देख सकते। सीरीज़ के जो टोटल एपिसोड हैं वो हैं चार एपिसोड और हर एक एपिसोड की जो लेंथ है वो 40 मिनट से लेकर 50 मिनट तक की है। इसका पहला एपिसोड आपको स्लो लग सकता है, लेकिन लास्ट तक आते आते ये सीरीज़ अच्छे से बिल्डअप दे जाती है। सीरीज़ का जो लास्ट एपिसोड है वो तो सच में कमाल का है, इतना थ्रिल से भरपूर है कि मज़ा आ जाता है। अब सीरीज़ की जो दो बात है वो मुझे पर्सनली पसंद नहीं आई कि सीरीज़ में आप पहले ही प्रेडिक्ट कर लोगे कि यार कातिल कौन है, तो आप पहले एपिसोड से ही प्रेडिक्ट कर लोगे तो वो जानने की उतनी उत्सुकता नहीं रहती। बस एक ही रीज़न रहता है कि यार कातिल ऐसा क्यों कर रहा है। अगर सीरीज़ में पहले ही कातिल को ना बता दिया जाता और सभी पे शक होता तो देखने में और ज़्यादा मज़ा आता। और दूसरी बात कि जब लास्ट में कातिल पकड़ा जाता है तब कातिल से मुंह से जो रीज़न हम सुनना चाहते हैं वो बताता ही नहीं है, तो वो हमें ऐसा चाहते हैं कि यार एक बार कातिल बता दे तो हम सेटिस्फाई हो जाए, लेकिन लास्ट में कातिल नहीं बताता। हालांकि हमें रीज़न पता चल जाता है लेकिन कातिल से मुंह से नहीं पता चलता। तो ये दो बातें मुझे सीरीज़ की पसंद नहीं आई, लेकिन ओवरऑल सीरीज़ शुरुआत से लेकर अंत तक थ्रिल से भरपूर थी और देखने में सच में मज़ा आ जाता है। मैं इस सीरीज़ को दूंगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार्स। आपको ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा और अगर रिव्यू अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए फिर मिलेंगे। जय श्री राम।